तो भाई पिछले एपिसोड में वीर ने उस एक्वा रिपर को किल कर दिया था और वीर को उसके devil soul मिल गई थी और लास्ट में उसको गुफा से बाहर जाने का रास्ता भी मिल गया था। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग में हम एक क्लब का सीन देखते हैं जहाँ पर एक पार्टी चल रही होती है। वहाँ पर दो बंदे आपस में बात कर रहे होते हैं कि तुमने सुना है कि एक शेल्टर के ऊपर बहुत सारे एलियंस ने अटैक कर दिया और उसमें काफ़ी सारे बंदे मारे गए, लेकिन शुक्र है कि मैं वहाँ पर नहीं था और मैं बहुत ही जल्दी एक इवॉल्वर बनने वाला हूँ और मैंने सुना है कि दूसरे प्लेनेट पर ऐसी चीज़ें अक्सर होती रहती हैं, तो क्या मुझे अभी भी शेल्टर में रहना चाहिए? दूसरा बंदा बोलता है कि तुम बेवकूफ़ हो, मुझे नहीं पता कि तुमने अपने जीन पॉइंट मैक्सिमम कैसे कर लिए। वीर लोगों की बातें सुन ही रहा होता है, तभी उसके पास कबीर मदान आता है और उससे बोलता है कि वीर तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो? वीर बोलता है कि तानिया मुझे यहाँ पर लेकर आई है। और फिर कबीर बोलता है क्या तुम यहाँ पर रुचिका के जन्मदिन पर आए हो? वीर हैरानी से बोलता है क्या आज रुचिका का जन्मदिन है, उसने मुझे क्यों नहीं बताया? कबीर हँसते हुए बोलते हैं क्या तुम्हें पता ही नहीं आज रुचिका का जन्मदिन है, मुझे तो लगा तुम दोनों अच्छे दोस्त हो, ये बहुत ही फनी बात है। और फिर वीर उदास होकर बोलता है कि भाई तुम्हारे पास कोई गिफ्ट है क्या? कबीर बोलता है कि मैंने बस एक गिफ्ट को तैयार किया, वो मैं तुम्हें कैसे दे सकता हूँ। इसके बाद कबीर एक दिशा में देखकर वीर से बोलता है कि वहाँ पर देखो। वीर वहाँ पर देखते तो वहाँ पर ग्रैंड मास्टर बैठा होता है। वीर बोलता है क्या ग्रैंड मास्टर ये इतनी शांति से कैसे बैठा हुआ है? कबीर बोलता है कि जब से ये दूसरे प्लेनेट पर गया ये एक अलग ही बंदा बन चुका है। वीर बोलता है कि ऐसा हो सकता है कि ये जब दूसरे प्लेनेट पर गया हो तो किसी ने इसके शरीर पर कब्जा कर लिया और ये ग्रैंड मास्टर हो ही ना। कबीर बोलता है कि तुम कैसी बातें कर रहे हो। इसके बाद ग्रैंड मास्टर वीर के पास में आकर बोलता है कि तुम दूसरे प्लेनेट पर कब जाने वाले हो? वीर बोलता है कि बस बहुत ही कम टाइम में, दो तीन सालों में। ग्रैंड मास्टर बोलता है कि मुझे पता है कि वीर तुम क्या सोच रहे हो, जब से मैं दूसरे प्लेनेट पर गया हूँ मैं तुम्हें अपना दुश्मन नहीं मानता हूँ, और अगर तुम दूसरे प्लेनेट पर नहीं जाओगे तो तुम कभी नहीं जान पाओगे कि असली पावर होती क्या है। ग्रैंड मास्टर वीर के कंधे के ऊपर हाथ रखकर बोलता है कि तुम टाइटन प्लेनेट पर कितने भी स्ट्रॉन्ग क्यों ना हो, ये दूसरे प्लेनेट के आगे कुछ भी नहीं है, इसलिए जल्दी करो और दूसरे प्लेनेट पर आ जाओ। अगर तुम मेरे शेल्टर के अंदर टेलीपोर्ट होते हो तो मेरी टीम के अंदर आ सकते हो। और ये कह के वो वहाँ से चला जाता है। वीर तानिया से बोलता है कि ये कैसी बचकानी बातें कर रहा है, बात बस इतनी सी है कि ये मेरे से पहले दूसरे प्लेनेट पर चला गया और मेरे से स्ट्रांग हो चुका है। तानिया वीर से बोलते हैं कि मुझे पता है कि उसने तुम्हारे बारे में क्या कहा, उसने कहा कि तुम उसके दुश्मन बनने के लायक नहीं हो, दोस्त तो दूर की बात है। और ये कह के तानिया भी वहाँ से जाने लगती है। वीर तानिया से बोलते हैं क्या मैं उसका दुश्मन बनने के लायक नहीं हूँ, मुझे उम्मीद है कि जब मैं भी दूसरे प्लेनेट पर चला जाऊंगा तो मैं भी ये कहा करूंगा। तानिया वीर से बोलते हैं कि हाँ तो फिर जल्दी करो और दूसरे प्लेनेट पर आ जाओ, तुम वहां पर असली स्ट्रॉन्ग बन सकते हो। इसके बाद वीर एक जगह पर खड़ा होता है, तभी उसके पास में एक बंदा आता है और वीर से बोलता है कि मिस्टर वीर, मेरे यंग मास्टर तुमसे एक डील करना चाहते हैं, इसलिए मेरे साथ चलो। इसके बाद हम उसी बंदे को देखते हैं जिसका नाम कुशागर होता है। वो वीर से बोलता है कि वीर यहाँ पर बैठ जाओ। वीर उससे फालतू की बातें नहीं करता। वीर बोलता है कि तुमने मुझे इतनी मेहनत करके ढूंढा और यहाँ पर बुलाया क्या इसलिए ताकि तुम मेरे साथ ड्रिंक कर सको। कुशागर बोलता है कि नहीं, मैंने तुमको यहाँ पर इसलिए बुलाया ताकि तुम देवासर में मेरे लिए कुछ सीक्रेट ब्लड devil soul को इकट्ठा कर सको। वीर हंसते हुए उससे बोलता है कि ये इतना भी आसान नहीं है, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको devil soul की जरूरत होती है लेकिन उनमें कुछ ही को devil soul मिलती है, और अगर कोई बंदा इवॉल्व होता है और अपनी devil soul को बेचना चाहता है तो उसे भी बहुत सारे बंदे लोग बहुत ही जल्दी जल्दी खरीद लेते हैं और अगर कोई बंदा इवॉल्व होकर दूसरे प्लेनेट पर चला जाता है तो उसको अपने साथ में बहुत सारे सीक्रेट ब्लड डेविल सोल लेकर जाने पड़ती है और तभी वो वहाँ पे सर्वाइव कर पाता है। इसी कारण टाइटन प्लेनेट की शॉप में सीक्रेट ब्लड डेविल सोल की कमी है। कुसागर वीर को एक डिवाइस में डेविल सोल दिखाकर बोलता है कि इसलिए मैंने तुमको यहाँ पर बुलाया। इस प्राइवेट क्लब में डेविल सोल का ट्रेड होता है। मुझे बताओ तुम्हें कौन सी डेविल सोल अच्छी लगती है? हम डेविल सोल के बदले में डेविल सोल को ट्रेड कर सकते हैं, लेकिन इसमें कई डेविल सोल देवाश्रम की नहीं है। वीर उस डिवाइस के ऊपर हाथ मार के उसे बंद कर देते और बोलते हैं कि इस प्राइवेट क्लब में दूसरे प्लेनेट की सीक्रेट ब्लड डेविल सोल नहीं है। कुसागर हैरानी से बोलते हैं, क्या तुम दूसरे प्लेनेट की सीक्रेट ब्लड डेविल सोल के बदले में टाइटन प्लेनेट की सीक्रेट ब्लड डेविल सोल को ट्रेड करना चाहते हो? फिर उससे बोलते हैं कि हाँ, मेरे पास कुछ सीक्रेट ब्लड डेविल सोल है जिनमें तुम इंटरेस्टेड हो सकते हो और मैं किसी भी चीज में इंटरेस्टेड नहीं हूँ। मैं इन डेविल सोल को दूसरे प्लेनेट में अजुरांग शेल्टर में लुओ सुलांग को देना चाहता हूँ। तो भाई वीर लुओ सुलान को डेविल सोल इसलिए देना चाहता है क्योंकि वीर जब पहले गरीब था तो लुओ सुलान और उसके फादर ने इनकी फैमिली की बहुत ज्यादा हेल्प की थी, तो वीर भी इसकी अब हेल्प कर रहा है ताकि वो दूसरे प्लेनेट पर सर्वाइव कर सके। इसके बाद कुसागर अपने असिस्टेंट से पूछता है कि हमारे पास दूसरे प्लेनेट की कितनी डेविल सोल है। वो आगे से बोलता है कि हमारे पास दूसरे प्लेनेट की तीन सीक्रेट ब्लड डेविल सोल है जिनका यूज हम दूसरे प्लेनेट पर ही कर सकते हैं। वीर अपनी दो डेविल सोल दिखाता हुआ वीर बोलता है कि मुझे एक उड़ने वाली डेविल सोल और एक आर्मर टाइप की डेविल सोल चाहिए, मैं इसके बदले में अपनी तीन सीक्रेट ब्लड डेविल सोल को ट्रेड करूंगा, क्या ये चलेगा? कुसागर का असिस्टेंट बोलता है कि यंग मास्टर, दूसरे प्लेनेट की सीक्रेट ब्लड डेविल सोल पहले प्लेनेट की सीक्रेट ब्लड डेविल सोल से ज्यादा स्ट्रॉन्ग और ज्यादा महंगी होती हैं। हम पहले प्लेनेट की तीन सीक्रेट ब्लड डेविल सोल के बदले में दूसरे प्लेनेट की एक सीक्रेट ब्लड डेविल सोल को ट्रेड कर सकते हैं। कुसागर बोलता है कि पहले हम एक बार कैप्टन वीर की डेविल सोल को देख लेते हैं। वीर कुसागर को अपना थ्री ब्लेड हार्पून दिखाते हुए बोलता है, क्या ये चलेगा? कुसागर बोलता है, क्या तुम इसे सच में ट्रेड करना चाहते हो? वीर अपनी सिल्वर वुल्फ की डेविल सोल निकाल के बोलता है कि हाँ, पूछने वाली कौन सी बात है, मैं वैसे भी इसका यूज नहीं करता और ये मेरी दूसरी डेविल सोल को देखो। और वीर मन में सोचने लगता है कि मैं इस थ्री ब्लेड हार्पून को अपने डीमन स्वॉर्ड डेविल सोल के साथ में नहीं जोड़ सकता, अगर ये कुछ ज्यादा है फिर भी ये सुपर एलियन को नहीं मार सकता। कुसागर वीर के सिल्वर वुल्फ को देखकर बोलता है, क्या ये माउंट टाइप की डेविल सोल है? वीर बोलता है कि इसका नाम सिल्वर वुल्फ है और ये बहुत तेज दौड़ता है। तुम लोगों ने टाइटन प्लेनेट पर हवा को पीछे छोड़ने वाले घोड़े के बारे में तो सुनना ही होगा, ये उससे भी तेज दौड़ता है। ये सुनकर कुसागर का असिस्टेंट बोलता है कि ऐसे कैसे हो सकता है, टाइटन प्लेनेट में विंड चेंजिंग हॉर्स को सबसे तेज माना जाता है। वीर उससे बोलता है कि अगर तुम्हें यकीन नहीं हो रहा तो इसको एक बार लेकर जाओ और इसको आजमा के देख लो, अगर ये उस विंड चेंजिंग हॉर्स से तेज नहीं दौड़ा तो मैं इसे तुम्हें फ्री में दे दूंगा। ये सुनकर कुसागर उस सिल्वर वुल्फ के गले लग जाता है और बोलता है कि ये चलेगा। कुसागर का असिस्टेंट बोलता है कि ये दोनों डेविल सोल टॉप लेवल की हैं, लेकिन अभी भी ये दूसरे प्लेनेट की सीक्रेट ब्लड डेविल सोल जितना नहीं है। वीर की तीसरी डेविल सोल भी टॉप लेवल की होनी चाहिए, फिर हम ट्रेड कर सकते हैं। इसके बाद वीर अपनी तीसरी डेविल सोल दिखाते हुए बोलता है कि इस रूप बदलने वाली सीक्रेट ब्लड डेविल सोल का नाम गोस्ट आईबियर है और ये हमारी पावर और स्पीड को बहुत ज्यादा बढ़ा देता है। तो अब बोलो, मैं अपनी इन तीन सीक्रेट ब्लड devil soul के बदले में दूसरे प्लेनेट की दो सीक्रेट ब्लड devil soul से ट्रेड कर सकता हूँ। वीर की ये devil soul देखकर कुशागर की आंखें चमक जाती है और वो बोलता है कि ये फ्यूजन ट्रांसफॉर्मेशन devil soul है। जब हम इस devil soul से अपना रूप बदलते हैं तो हम अपनी मार्शल आर्ट और वेपन का यूज कर सकते हैं। ये devil soul बहुत ही ज्यादा अच्छी है, मैं ट्रेड करने के लिए तैयार हूँ। कुशागर का असिस्टेंट वहां से जाते हुए बोलते हैं कि मैं कॉन्ट्रैक्ट तैयार करने जा रहा हूँ। वीर कुशागर से बोलता है कि प्लीज इन दो devil soul को अजुराइट शेल्टर में लुओ सुलाम को दे देना। इसके बाद व्यू चेंज होता है, वीर कहीं पे जा रहा होता है तभी उसके पीछे एक ओल्ड मैन आता है और उसके नाम से बोलता है कि अरे वीर। वीर पीछे मुड़कर देखते हैं और बोलता है कि ओल्ड टीचर मेरे पास यहाँ पर आने के लिए परमिट है। वो ओल्ड टीचर वीर से बोलता है कि वीर मेरे पास एक प्रोजेक्ट है जिसमें अनइवॉल्व बंदों के बीच में टॉप पावर ब्रस्ट के डेटा को कलेक्ट करना है, क्या तुम मेरी हेल्प करोगे? इसके बदले में मैं तुम्हें एक्स्ट्रा क्रेडिट भी दूंगा। वीर क्रेडिट का नाम सुनकर बोलता है कि हाँ जरूर मैं आपकी हेल्प करूंगा। तो भाई जब वीर यहाँ से ग्रेजुएट हो जाएगा तो जब वो मिलिट्री में आएगा तो क्रेडिट से उसकी रैंक डिसाइड की जाएगी। वीर के पास में काफी सारे क्रेडिट है लेकिन वीर ने काफी सारी क्लास मिस कर दी थी और वीर को एक्स्ट्रा क्रेडिट मिल रहा है तो इसमें वीर का क्या जा रहा है। इसके बाद वो ओल्ड टीचर वीर को एक फाइल देकर वहां से चला जाता है और वीर से बोलता है कि कल सुबह साढ़े आठ बजे मेरी लैब में आ जाना। और फिर वीर उस फाइल का टाइटल पढ़ता है जिसका नाम अनइवॉल्व जीन पॉइंट में बढ़त होता है। इसके बाद हमें अगले दिन का सीन दिखाया जाता है। वीर लैब के अंदर आ जाता है और उसके बगल में एक बंदा खड़ा होता है, उसका नाम ऋतिक होता है। वीर उस डिवाइस को देखता है जिसके अंदर रक्षित अहलूवालिया पड़ा होता है और फिर वीर ऋतिक से पूछता है कि ये किस तरह का डिवाइस है, देखने में तो अच्छा लग रहा है। ऋतिक वीर से बोलता है कि इसको सेल एक्टिवेटर कहते हैं जिसे हमने स्पेशली इसी प्रोजेक्ट के लिए बनाया है। ये बॉडी के सेल्स को स्ट्रेंथ देके उनको एक्टिव रखता है जिससे बॉडी के सभी इन्फंक्शन को इम्प्रूव किया जा सके। इस तरह से हम एक इंसान की मैक्सिमम फिटनेस का पता लगा सकते हैं। वीर उस डिवाइस के पास में आकर ऋतिक से बोलता है कि भूल जाओ, तुम्हारे इस टेस्ट के लिए रक्षित आहलूवालिया काफी नहीं है। ऋतिक वीर से बोलता है कि तुमने इस टेस्ट से बचने के लिए रक्षित आहलूवालिया को बलि का बकरा बना दिया, अब ऐसा मत कहो, ये टेस्ट के लिए एक अच्छा सब्जेक्ट है। इसके बाद वीर रक्षित आहलूवालिया को देखकर मन में सोचने लगता है कि दोस्त मुझे माफ करना, मुझे अपनी फिटनेस छुपाने के लिए तुम्हें बलि का बकरा बनाना पड़ा, बाद में मैं तुम्हें कुछ चीजें सिखा दूंगा जो तुम्हें फ्यूचर में काम आएगी। इसके बाद ऋतिक वीर से पूछता है क्या तुम ये टेस्ट देना चाहते हो? वीर उसको फट से मना कर देता है, लेकिन इसके बाद भी ऋतिक वीर को एक सोल्यूशन बॉटल और एक डिवाइस पकड़ा देता है और बोलता है कि ये सोल्यूशन बॉटल है, इससे तुम्हारी बॉडी पर कोई भी इफेक्ट नहीं होगा, लेकिन इससे तुम्हारी बॉडी के सेल्स को जांच सकते हैं। सोने से पहले इसे पी लेना और जागने से पहले एक बार टेस्ट करना, तब तुम्हें पता चलेगा कि तुम्हारी बॉडी के सेल्स में कितना पोटेंशियल है। और डेटा मिलने के बाद हम ये पता लगाएंगे कि तुम्हारी बॉडी के सेल्स को किस हद तक एक्टिवेट किया जा सकता है। इसके बाद वीर सोल्यूशन बॉटल को देखकर बोलता है कि ये मेरे बॉडी को सेल्स को एक्टिवेट करेगा, क्या ये मुझे ओवरलोड की प्रैक्टिस करने में हेल्प कर पाएगा? इसके बाद ये वाला एपिसोड यहाँ पे एंड होता है।